नमस्कार दोस्तों, apnipost में आपका एक बार फिर से स्वागत है। हवाई जहाज का सफ़र एक सुखमय एहसास है। ऐसे में इससे जुड़ी कुछ ऐसी बातें भी हैं जो आपको जान लेनी चाहिए और यह शायद आपको अचंभित भी कर सकती हैं। आज हम आपको बताएंगे कि plane में पायलट्स को अलग-अलग प्रकार का खाना क्यों दिया जाता है। यह बात तो आप जानते होंगे कि एक plane में दो पॉयलट होते हैं, एक मुख्य चालक और दूसरा सहचालक, यानी कि पॉयलट और को पॉयलट। ऐसे में दोनों को अलग प्रकार का खाना दिया जाता है। इसके पीछे जुड़ा हुआ कारण काफ़ी रोचक है। आपको बता दें कि कोई भी फ्लाइट एक बेहद ही संवेदनशील तरीके से उड़ने वाली चीज़ होती है और इसको उड़ाने के लिए काफ़ी एहतियात और काफ़ी अच्छा प्रशिक्षण होना ज़रूरी है। ऐसे में जो पॉयलट और को पॉयलट होते हैं उनको अलग प्रकार का भोजन plane के दौरान सर्व किया जाता है। इसके पीछे कारण ये होता है कि मान लीजिए अगर किसी का खाना खा के कुछ तबीयत खराब हो जाए तो दूसरा पॉयलट plane को संभाल सके। यही विशेष कारण है जिसकी वजह से पॉयलट और को पॉयलट को अलग प्रकार का खाना दिया जाता है। यह नियम आज से नहीं, काफ़ी समय से है। कई लोगों को ये बात जानकर हैरानी होगी कि plane के दौरान पॉयलट सो भी सकते हैं। जी हाँ, आप घबराइए मत। सोने का मतलब ये नहीं है कि वह plane को छोड़ देते हैं। plane के अंदर एक ऑप्शन होता है जिसे ऑटो पॉयलट मोड कहते हैं, जिसके दौरान अगर ऑटो पॉयलट मोड लगा दिया जाए तो plane अपने आप अपनी बताई हुए गंतव्य तक उड़ता रहता है। इस बीच पॉयलट आराम कर लेते हैं। तो हम आशा करते हैं कि आपको ये जानकारी रोचक लगी होगी और आप इसे अपने मित्रों के साथ अवश्य शेयर करेंगे। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।